अब चोरी के नए नए तरीके सामने आ रहे हैं महिलाएं भी इस काम में पीछे नहीं हैं लेकिन तीसरी निगाहें हर किसी पर रहती हैं और ऐसी चोरियों का परदाफाश हो ही जाता है इंदोर के सराफा बाजार में जोईलरी शॉप में एक खरीदी करने आई तीन महिलाओं ने दो सेल्स गर्ल को बातों में उलज़ा कर कुछी मिन्टों में चालिस ग्राम वजनी सोने की जुम्कियों से भरा बॉक्स चुरा लिया पुरी घटना का दुकान में लगे सीसी टीवी कैमरे में कैद होने की बात सामने आई है अब सीसी टीवी फोटेज के आधार पर सराफा पलिस महिलाओं की तलाश कर रही है दरसल पुरी घटना इंदोर के सराफा बाजार की मयूरी जोईलर्स में हुई है थोड़ी देर बाद जब सेल्स गर्ल डिब्बे जमा करनी गई तो पता चला कि एक बॉक्स कम है तुरंत कैमरे देखे गए तो घटना का पता चला पिलाल सीसी टीवी फोटेज की मदद से पलिस महिलाओं की तलाश कर रही है कल एक गटना करम ठाना सरापा चितर में आया जब तीन मेलाएं एक सरापा दुकान पर खरीदारी करने गई और खरीदारी करने के दौरान उन्होंने चक्मा देकर लगबग 30-40 ग्राम सोने के आवुशन लेकर चली गई बाद में दुकानदार की जानकारी में आने पर उसके दौरा थाना सराफे पर रिपोर्ट की जिस पर से पुलिस ने चोरी का प्रेकन कायम करके उसकी विविचना कर रही है जो आरोपियान है तीन मैला है उनको ट्रेस करने पर उनको ट्रेक करने पर आगे सीचिटी फुटेज में वो एक आटो में जाती हुए दिख रही है और पुलिस की टीम लगी हुई है हमारे साथी अधिकारी लगातार उसमें कोशिश कर रहे है और बहुत जल्दी उनको पक अपने अपने छेत्र में महारत हासिल करके उसी प्रकार की गटनाओं को अंजाम देते हुए इस प्रकार की गटना पहले भी एक-दो हुई है पहले भी पुलिस में पकड़ा है और जैसा की मैने बताया कि हमारे सभी अधिकारी उसमें लगे हुए हम बहुत जल्दी उनको पकड लगे लिए ब्यूरो रिपोर्ट जे एसर टाइम्स